लाक। नमस्त्रा दोस्तों मेरक स्टूर अरोग सपेशलीटीज मॉडन होंपेःटी चिकित्सा में आपका स्वागत है और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ढॉक्त अर्वही चुप्र जाइन्त की स्ट। साफ जान हरा था कें बारत लृट के कई अन्य राचिों में भी इसके के अलावा भी आन्य देशों से विलोग लेने ये लिए आरे हैंül युडि यह हमारी साथ है जी नमस созд अरो और सुपर स्पेशलिटी अब बहुत बहुत स्वाज़त है ची सर आपका शुगनाम मेरा नाम लली कांडी है नहीं क्या प्रप्रब्लम हुआ है सर हम मेरे फ्रेंड है उनको गल्ब्लाडर के अंदर पत्री का इश्यों आया और यह अर बाउट 13 mm कि यह कब से थी उनको यह पत्री की प्रप्रब्लम यह प्रप्रब्लम तो six months पहले डियाग्माश हुई थी लेकिद six months पहले यह कुछ six to seven event थी और six months के बाद अभी जो है कुछ 13 mm के अभी जैसे इतने जो six months है उस time period में मैं ने कहीं पर और treatment करवाया था नहीं कहीं नहीं करवाया सिफ एक बार टेस्ट करवाया है इसके तो पता किया सुनोग्राफिय के था सुनोग्राफिय मैं तब सिफ एक बार टेस्ट करवाया था six months पहले और उसके बार सेकिंद अभी करवाया है बिच में कोई treatment नहीं करवाया है अभी डाक्टर अरपे चोपड़ा जैन के पास आप पहली बार आए हैं जी फस्टर सब्सक्राइब के बारे में कैसे पता चला था यूट्यूब के तो और एक मेरे फ्रेंड थे उनिया से treatment कर वाया था तो उनकी रिजल्ट काफी अच्छे थे दोनों बातों के अदार पर मिदा आया अभी आप सर से मिले हैं अपनी फ्रेंड के लिए कैसा लग रहा है आपको अगली बार जब भी आप मैं के लिए और कौणी पूरी तरह से खत्म होज़ा और एक वह सवास्तजीवन आपन का जहा है अभी फिलहाल में अप सर से मिले हैं आपको काफी अवी पूर्फी प्रेंग्ट भी फील हो रहा है अगली बार जब भी आप मैम के लिए तब हम उनसे आप से बात करेंगे एक से दो महीने बाद आपको आपकी जो प्रॉब्लम में जो गॉड ब्लेडर में स्टोन है उसमें कितना फर्क नजर आया है उनकी समस्य कितनी हल हुई है इस तरीके कि हम आप से अनुभाव लेंगे और दवायों के बाद आपका कैसा अनु दिखाने के लिए और उसे अपनाने के लिए साथी हमारी शुब कामना है प्रात्ना रहेगी कि मैं जल्दी से जल्दी पूरी तरह से स्वस्थ हो जाए और एक खुश हाल जीवली आपन करें बहुत-बहुत धन्यवाट से नमस्कार हमारा पता है डॉक्टर अर्पित चोप